ये वीडियो मैंने बनाई इसलिए थी कि बहुत सारे लोग ना मेरे से बात करने के लिए पूछ रहे थे कि कैसे बात करनी है। न्यूजीलैंड का सक्सेस रेट बहुत अच्छा चल रहा है, डिपोर्टेशन हो रही है, लेकिन ये उन लोगों को हो रही है जिनकी ये ऑस्ट्रेलिया के वीज़े हैं। ऐसी आप लोग अगर आइटनरी तैयार करोगे, कलरफुल आइटनरी तैयार करो। So guys so guys welcome back to the channel. So भाइयों, काफ़ी दिनों से वीडियो नहीं आ पा रही है, माफ़ी चाहता हूँ क्योंकि आपको पता लग ही गया होगा हम लोगों ने ऑफिस बना लिया है। हालांकि घर पे ही बनाया है अभी ऑफिस। मान लो कहीं अभी ऑफिस देख के ये ना कहने लग जाना कि हम आपसे मिलना चाहते हैं, जैसा कि बहुत सारे लोग मैसेज करते हैं मुझे। तो अभी मैंने ये सिर्फ कि चलो वीडियो में बैकग्राउंड अच्छा आए और कई बार जिनके वीज़े आते हैं तो वो मेरे से मिलने भी आते हैं, तो इसलिए मैंने अपने रूम को बिल्कुल ऑफिस की तरह मॉडिफाई कर दिया है। लेकिन ये सब पॉसिबल हुआ है आप लोगों की वजह से। तो पहले तो सबसे पहले आप सब लोगों का thank you, आपने मुझे इस काबिल बनाया है। तो मैं अब आपको पहले एक झलक मेरे ऑफिस की पूरी दिखा देता हूँ। तो ये देख सकते हो आप लोग, तो ये अपना एक भाई है, ये अपनी हेल्प के लिए कह सकते हो या मेरा दोस्त है। तो ये पूरा देख सकते हो आप, इसको चार दिन लगे पूरे बनने में, लाइटिंग की व्यवस्था करने में, सब कुछ करने में। मैं अगेन आप लोगों का thank you करना चाहता हूँ कि ये सब आप लोगों की वजह से ही पॉसिबल हुआ है, अदरवाइज़ मैं यहाँ तक नहीं पहुँच सकता था। तो अभी thank you आपका, तीसरी बार thank you कर रहा हूँ। ये सब पॉसिबल सच में आप लोगों की वजह से हुआ है। मतलब अगर आप मेरे पे मेरे मतलब इतना भरोसा ना करते तो मैं ये आज ऑफिस नहीं खड़ा कर पाता। ठीक है, thank you. तो चलिए, तो आज हम बात करेंगे, पहले तो सबसे पहले यार मैं बता दूं, एक बंदे की डॉक्यूमेंट प्रिपेयर किए थे हमने, उसका स्विट्ज़रलैंड का वीज़ा आया है, लेकिन बंदा फ़ोन नहीं उठा रहा है। देखो मैंने कोई पैसे थोड़ी मांगने हैं यार, मुझे तो ये था कि बंदा यहाँ आएगा, चलो मेरी वीडियो बन जाएगी, है ना। इतना ही होता है कि चलो यार अगर मैंने पाँच हज़ार रुपये में किसी का स्विट्ज़रलैंड का वीज़ा आ गया तो मैं अब देख लो भाई, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि बिजी तो आपको पता लग ही गया क्यों था, लेकिन ये सबसे पहले इधर ऑस्ट्रेलिया के वीज़े दिखा देता हूं मैं आपको, जो एक तारीख के बाद बाद वीज़े आए हैं, ठीक है। ये सत्ताईस जून का है तो ये नहीं दिखाएंगे अपने। तो ये देख लो भाइयों, ये ऑस्ट्रेलिया के वीज़े हैं और इसलिए थोड़ा सा मैं चल रहा था। ये ऑस्ट्रेलिया के वीज़े हैं और न्यूजीलैंड के वीज़े भी दिखा देता हूँ मैं आपको। बहुत सारे लोग कहते हैं कि जिनके वीज़े आते हैं उनकी फ़ाइल डिस्कस किया कर, तो भाई टाइम उतना ही होता है, मुझे भी पता है फ़ाइल डिस्कस करनी चाहिए। ये न्यूजीलैंड के वीज़े हैं भाई, न्यूजीलैंड के वीज़े बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। फ्रेश पासपोर्ट पे हमारे करीबन मतलब मान के चलो कि बीस पच्चीस वीज़े हमारे फ्रेश पासपोर्ट पे आए हैं, जून महीने की बात कर रहा हूँ मैं। तो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ।
सो, अगर मैं सभी वीज़े दिखाने जाऊंगा तो अभी टाइम काफ़ी चला जाएगा। और ये कुछ शेंगेन के वीज़े हैं जिसको आप स्टिकर वीज़ा भी बोल सकते हो। ये चेक रिपब्लिक का वीज़ा है और स्विट्ज़रलैंड का, कनाडा का वीज़ा, ये यूके का, ये भी यूके का और ये अगेन कनाडा का। सो, मैं आपको बता दूं कि बहुत सारे भाई मेरे से बात करने के लिए आ, मेरे से नंबर मांगते हैं, तो मैं आप लोगों को बता दूं कि अब वीडियो लेट भी नहीं होगी, आपका काम भी टाइम पे टाइम होगा और आपसे बात भी हम करेंगे कॉल पे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अगर किसी भाई ने मेरे से कोई भी हेल्प चाहिए, आपको वीज़े में डॉक्यूमेंट प्रिपेयर कराने हैं, वीज़े में किसी प्रकार की हेल्प चाहिए आपको, आपको कवर लेटर चाहिए, कवर लेटर भी मैं आपको बता देता हूँ। सबसे ज़्यादा बहुत सारे लोग कहते हैं कि भाई कवर लेटर हमें आप दे दिया करो, तो भाई देखो हमारे कुछ नॉमिनल से चार्जेस होते हैं, ज़्यादा तो मैं नहीं लेता। मैं हम कवर लेटर आपको दिखा देता हूँ। कवर लेटर हम बहुत अच्छा तैयार करते हैं, देखो ऐसे हम हाईलाइट कर देते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। मैं हर वीडियो में मेरे कवर लेटर का ज़रूर जिक्र करता हूँ। कवर लेटर देखो भाइयों, दूसरे कोई एजेंट है आपका कवर लेटर कैसे रेडी करता है, मैं उस बारे में नहीं जाऊँगा। हर बंदे का अपना अपना तरीका होता है। मेरा मानना ये है कि जब तक आप कवर लेटर अच्छा नहीं बनाओगे, क्योंकि अभी इतनी सारी फाइलें जा रही हैं, बंदा आपका सामने वाला कवर लेटर ही पढ़ेगा, ये मेरा मानना है, ठीक है। एक होती है आइटनरी, ट्रैवल प्लान, आप लोग मेरी स्क्रीन पर देख सकते हो। न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया की मैं ट्रैवल आइटनरी की एक झलक दिखा दूंगा आपको इस साइड में, आप लोग देख सकते हो। ऐसी आप लोग अगर आइटनरी तैयार करोगे, कलरफुल आइटनरी तैयार करोगे, तो आपको वीज़ा मिलने के चांस बढ़ जाएंगे, ठीक है। और ऑस्ट्रेलिया के वीज़े, न्यूजीलैंड के वीज़े अभी स्टिल आ रहे हैं। अगर किसी भाई को, हाँ मुझे पता है कि बहुत सारी प्रॉब्लम आ रही है डिपोर्टेशन में, बहुत सारे बच्चों को डिपोर्ट किया जा रहा है, लेकिन मैं आपको बता दूं, आप वीज़ा लेके रख लो, अभी फ़िलहाल ट्रैवल करना सही नहीं है। अगर करना है तो आप लोग मुझसे बात कर सकते हो, मैं आपको रूट बताऊंगा कि आपको कैसे जाना है। अभी हमारे पाँच से छः बच्चे न्यूजीलैंड पहुंच गए हैं, कल परसों पहुंचे हैं, और उससे पहले भी हमारे चार बच्चे न्यूजीलैंड पहुंच गए थे। उसका रूट हम मैंने ही तैयार किया था, यानी कि दिल्ली से बहुत प्रॉब्लम आ रही है, इंडिया से प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है।
लेकिन इंडिया से आपको कुछ एयरपोर्ट ऐसे हैं जहाँ से आपको फ्लाई करना है। दिल्ली से फ्लाई नहीं कर रहा है, चेन्नई से फ्लाई नहीं करना है। अव्वल तो अगर किसी के पास न्यूजीलैंड का वीज़ा है, आप लोगों को यहाँ से न्यूजीलैंड का बोलना ही नहीं है। दिक्कत आ रही है मैं मानता हूँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप वीज़ा मत अप्लाई करो। भाई अपना वीज़ा न्यूजीलैंड का आप लेके रख लो, अभी ट्रैवल मत करो। न्यूजीलैंड का सक्सेस रेट बहुत अच्छा चल रहा है, डिपोर्टेशन हो रही है, लेकिन ये उन लोगों को हो रही है जिनकी ट्रैवल हिस्ट्री नहीं है। जिन लोगों की ट्रैवल हिस्ट्री है उन लोगों की डिपोर्टेशन नहीं हो रही है। दूसरा कारण ये है, बहुत सारे लोग मेरे को क्वेश्चन करते हैं कि न्यूजीलैंड में टाइम बहुत लग रहा है, तो वाकई में टाइम लग रहा है, टेंशन वाली घबराने वाली कोई बात नहीं है। कुछ लोग क्या करते हैं, पंद्रह दिन होते नहीं हैं, एम्बेसी को मेल करने लग जाते हैं। भाई उन्होंने साफ साफ अपनी वेबसाइट पे लिख रखा है, ठीक है, उन्होंने आठ वीक लिख रखा है, आठ वीक मैंने कुछ कुछ वीज़ों पर तो आठ वीक का टाइम आ रहा है, तो आठ वीक को आप मान लो कि कम से कम आपको दो महीने तक अगर आपका वीज़ा ऊपर चला गया दो महीने से, फिर आप अपनी फ़ाइल विड्रॉल कर सकते हो, विड्रॉ कर सकते हो, या फिर आप एम्बेसी को ईमेल लिख सकते हो। अगर किसी के दो महीने से ज़्यादा हो गए, उसको ये चाहिए कि फ़ाइल विड्रॉ कर लेनी चाहिए, मेरा मानना है, या फिर एम्बेसी को दो तीन मेल करनी चाहिए, ठीक है, अदरवाइज जल्दबाजी मत करो। अब मैं बात करूंगा कि न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया में डॉक्यूमेंट क्या लगते हैं, तो मैं फटाफट आपको, ये वीडियो का मैटर ये नहीं था, ये वीडियो मैंने बनाई इसलिए थी कि बहुत सारे लोग ना मेरे से बात करने के लिए पूछ रहे थे कि कैसे बात करनी है। तो अगर आप लोग मेरे से बात करना चाहते हो तो मैं आपको सही सही बता दूं, ये क्यूआर कोड है फ़ोन पे का, ये क्यूआर कोड है गूगल पे का, ठीक है। गूगल पे और फ़ोन पे में आपको पैसा डालने, जब आप पैसा डालते हो ना तो ये एक बॉक्स होता है जहां पर आपको अपना नंबर छोड़ना है। अगर कोई भाई फ़ोन पे और गूगल पे नहीं चलाता तो आपको मुझे ईमेल करनी है इस वाली आईडी पर, मुझे स्क्रीनशॉट मेल कर देना है और आपने अपना नंबर छोड़ना है और आपने बोलना है कि भाई मैंने आपको पैसे डाले थे इतनी तारीख को इतने टाइम पर, तो आप प्लीज़ मुझसे बात कीजिए, ठीक है। जो फ़ोन पे और गूगल पे चलाते हैं उनके लिए तो ये चैट बॉक्स बन जाता है, यहाँ पर इस यहाँ पर आप मुझसे चैट कर सकते हो, ठीक है। नंबर के लिए मैं एक वेबसाइट लॉन्च कर रहा हूँ जिस पर आपको मेरे से बात करना इजी हो जाएगा, मतलब जो उस वेबसाइट पर क्लिक करेगा वो डायरेक्ट मेरा व्हाट्सअप नंबर खुल जाया करेगा आगे आने वाले दिनों में। ऐसे नहीं खुलेगा, कुछ आपको दो सौ रुपये पे करने होंगे फिर मेरा व्हाट्सअप नंबर आएगा, ठीक है। अभी आने वाले दिनों में जितने लोगों के कनाडा के वीज़े आए हैं, जिन लोगों के यूके के वीज़े आए हैं, जिन लोगों के स्विट्ज़रलैंड के वीज़े आए हैं, जिन लोगों के ऑस्ट्रेलिया के वीज़े आए हैं, और एक भाई है जिसका यूएसए का वीज़ा आया है, ठीक है। आप लोग मेरी स्क्रीन पर देख सकते हो, ये भाई है जिनका यूएसए का वीज़ा आया है। आप लोग यूएसए किसी भी कंट्री के लिए हमारे से हेल्प ले सकते हो, हमारे बिल्कुल नॉमिनल से चार्जेस है। मैं आपको फिर बता दूं, वीज़ा अप्लाई करने का मैं सिर्फ पाँच हज़ार रुपया चार्ज लेता हूँ, पाँच हज़ार रुपया और बाकी आपकी सारा काम मैं रेडी करके दूंगा। फीस है, एम्बेसी फीस है, वो आपके कार्ड से कट जाएगी, ठीक है। तो आज की वीडियो में अगर कुछ रह गया हो, हाँ ये जो ऑस्ट्रेलिया के वीज़े आए हैं, एक दो रिफ्यूज़ल आई हैं, उनमें लोगों ने क्या गलतियां की हैं, ये वीज़े की क्या प्रोफाइल थी, मेरे को पता है, मेरे को सब पता है, लेकिन वीडियो लंबा हो जाता है। आगे आने वाले दिनों में मैं अपना स्टाफ बढ़ा रहा हूँ, फिर मैं आप लोगों के लिए वीडियो डाला करूँगा कि ये वीज़ा जो आया इसके क्या डॉक्यूमेंट थे, ये जो रिफ्यूज़ल आई है इसका क्या कारण था, ठीक है। मुझे सब पता है, लेकिन वीडियो लंबा हो जाता है, ठीक है भाइयों। अगेन आप लोगों का मैं तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ जिन लोगों ने मेरे पर इतना भरोसा किया। आप लोग बहुत अच्छे हो सच में, मेरे पे इतना भरोसा किया, लेकिन मैं भी आपका भरोसा कभी नहीं तोड़ूंगा, ना मैं कभी किसी से ठगी मारूंगा, ना मैं, हाँ वीज़ा रिफ्यूज़ हो जाए मैं अपनी तरफ से पूरा जोर लगा देता हूँ। मेरा काम एजेंटगिरी वाला नहीं है। एजेंट लोग आपको क्या बोलते हैं उस मेरे को नहीं मालूम है। भाइयों मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, चंडीगढ़ में और दिल्ली में बहुत सारे एजेंट हैं जो जो कवर लेटर मुझसे बनाते हैं। मैं यहाँ पर उनका नाम नहीं डिस्क्लोज करना चाहता, लेकिन ये रियलिटी है, ठीक है भाइयों। तो ठीक है, आज की इस वीडियो को हम यही ख़त्म करते हैं, और वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर जरूर सब्सक्राइब कर लेना अगर नए हो तो, और एक रिक्वेस्ट और है, इंस्टाग्राम पर भी आप लोग मुझे फॉलो कर लीजिए। तो ठीक है भाइयों, जय हिंद, वंदे मातरम।